हेलो स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा question number seven and question number eight of exercise six point two triangle के बाद। अब देखो बेटा, क्वेश्चन नंबर सेवन में हमें क्या दे रखा है, using theorem six point one and using question number eight में दे रखा है यूजिंग थ्योरम 6.2। 6 पॉइंट थ्योरम हमारी है B, BPT theorem, 6.2 theorem है कन्वर्स ऑफ बीपीटी थ्योरम। जो एग्जाम में आनी है वो बीपीटी थ्योरम आनी है। कन्वर्स ऑफ बीपीटी थ्योरम हमारे एग्जाम में नहीं आती, सिर्फ उसका जो प्रूफ है उसको हम यूज़ करते हैं बस। अब देखो question number seven, using theorem 6.1, मतलब हमें बीपीटी थ्योरम का यूज़ करना है। Prove that line draw through the mid point of a one side of a triangle parallel to another side bisect the third side. ये कहना चाह रहा है, अब मैं जब फिगर बनाऊंगा तो आपको थोड़ा, थोड़ा सा ज़्यादा इजी समझ में आएगा कि किसी भी ट्रायंगल में एक पॉइंट जो मिड, कोई भी एक साइड है उसका मिड पॉइंट से एक लाइन ड्रॉ की पैरेलल, जो थर्ड दूसरी लाइन के पैरेलल है, तो हमें बताना है कि जो वो थर्ड साइड है वो उसको भी क्या करेगी, बाइसेक्ट, कि वो जो थर्ड साइड पे कट करेगी उसको भी मिड पॉइंट होगा वो पॉइंट। तो देखो अब मैं इसमें सिर्फ फिगर से करा रहा हूँ, बना रहा हूँ इसकी पहले फिगर। सॉल्यूशन सेवन्थ का, prove that the line through line draw through the mid point of one side of a triangle. एक ट्रायंगल दे रखा है एबीसी, इसका एक पॉइंट मिड पॉइंट से ये डी मिड पॉइंट ले लिया, यहाँ से एक पैरेलल लाइन ड्रॉ की, ये साइड इसके पैरेलल, तो हमें प्रूव करना है जो ई, ई होगा ये भी इसका, ये मिड पॉइंट होगा ए सी का। तो इसका मतलब जो गिवन है, गिवन इसमें क्या आ गया हमारा, गिवन आ गया A D equal to D B, एक तो ये, और क्या गिवन है D E parallel to B C, और ये साइड इसके पैरेलल है। टू प्रूफ, प्रूव क्या करना है, प्रूव करना है बाइसेक्ट, मतलब E is the mid point, E is the mid point of A C. अब प्रूफ, मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था कि अगर किसी भी ट्रायंगल में कोई साइड पैरेलल है तो बस आपने उस सा-, उस साइड पे उस पर कंसंट्रेट करना कि वो किस ट्रायंगल में है। तो इसमें तो यहाँ दे रखा है कि ये साइड इसके पैरेलल है, तो ये कौन सा ट्रायंगल बना, तो इस-, इसमें तो एक ही ट्रायंगल है, तो इन ट्रायंगल ए बी सी लिया। D E parallel to B C ये दे रखा है, तो बाय B P T, B P T से क्या हो जाएगा, A D upon D B किसके इक्वल हो जाएगा, ए ई अपॉन ई सी। अब यहाँ देखो पर हमें ए डी और डी बी तो इक्वल दे रखा है, तो आप मैं इसमें ए डी की जगह मैं डी बी लिख सकता हूँ, तो D B upon D B equal to A E E C. Reason आप लिख लेना कि ए डी किसके इक्वल है, डी बी के। यहाँ ये कैंसिल होके वन बाई वन, इसका क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, तो जब क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आ गया, ए ई इक्वल टू आ गया ई सी। क्रॉस मल्टीप्लाई करते ही क्या आ गया कि ये वाली साइड इसके इक्वल आ गई। तो बाय देखो ये तो हमें प्रूव करना था कि ये अगर ये साइड इसके इक्वल आ गई तो इसका मतलब है E is the mid point of A C, hence prove. हमें यही तो प्रूव करना था कि ये ई क्या आ गया, इसका मिड पॉइंट हो गया। अब क्वेश्चन नंबर एट देखो बेटा, यूजिंग थ्योरम 6.2, मतलब अब इसमें हमने कन्वर्स ऑफ बीपीटी का यूज करना है। Prove that the line joining the mid point of any two side of a triangle, वो कह रहा है किसी भी ट्रायंगल के दो मिड पॉइंट को अगर ज्वाइन कर दें, किसी भी ट्रायंगल के अगर दो मिड पॉइंट को ज्वाइन कर दे तो वो जो ज्वाइन की है लाइन, वो जो थर्ड साइड के वो पैरेलल होगी, ये हमें प्रूव करना है। तो इसके मैं फिगर बना देता हूँ। फिगर है ये, गिवन क्या है, कोई ट्रायंगल एबीसी, ये दो मिड पॉइंट दे रखे हैं, D and E are the mid point. Prove हमें करना है कि ये वाली साइड इसके पैरेलल। तो सबसे पहले तो गिवन लिखो, गिवन क्या लिखोगे, D is the mid point of A B और दूसरा E is the mid point of A C. To prove, prove क्या करना है हमें, हमें प्रूव करना है ये इसके parallel, D E parallel to B C. अच्छा जी, प्रूफ से स्टार्ट करते हैं। देखो भाई, सबसे पहले मैंने लिखा डी के बारे में, पहले लिखा D, D is the mid point of A B. अगर ये मिड पॉइंट है तो कौन कौन side, A D equal to हो गया डी बी, ये इसके इक्वल, कि ये दोनों साइड आपस में क्या हो जाएंगी, इक्वल। अब next A D equal to D B आ गया, तो दोनों साइड आप क्या करो, डी बी से डिवाइड कर दो, डिवाइडेड बाय डी बी।
तो यहाँ पे आ जाएगा A D upon D B और यहाँ पे आ जाएगा D B upon D B, तो ये कट के one by one, equation number one. Same case right hand side पे आप अप्लाई करना है। राइट हैंड साइड में हमें क्या दे रखा है, E, E is the mid point of A C. अब ई अगर इसका मिड पॉइंट है तो कौन कौन सी साइड इक्वल होंगी इसमें, इसमें होगी A E equal to E C, ये वाली साइड इसके इक्वल होगी। अब डिवाइडेड बाय, इसमें डिवाइड करेंगे हम ई सी से, बाय ई सी। जब दोनों को ई सी से डिवाइड करेंगे तो ए ई अपॉन ई सी और यहाँ भी ई सी अपॉन ई सी, तो ये कैंसिल होके वन बाय वन आ गया नंबर टू। अब फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू, देखो भाई वन एंड टू दोनों राइट हैंड साइड इक्वल है तो लेफ्ट हैंड भी इक्वल हो जाएगी, तो हमारा क्या आ जाएगा A D upon D B ये अपो equal to A E upon E C. अब यहाँ देखो किस किस का रेशियो आया, ये हमारा ये रेशियो आया A D upon D B किसके इक्वल आ गया, ए ई अपॉन ई सी। तो अब यहाँ तो कन्वर्स लग रही है, अगर रेशियो इक्वल है तो क्या लगेगा, by converse of B P T, तो ये कौन किसके पैरेलल आ जाएगा, इसमें आ जाएगा D E parallel to B C. तो यही तो हमें प्रूव करना था, हैंस प्रूव। ठीक है बेटा, तो क्वेश्चन नंबर सेवन में हमें सिर्फ एक मिड पॉइंट था और एक पैरेलल था। एट्थ में हमें दोनों मिड पॉइंट थे तो उसको पैरेलल प्रूव करना था। तो ये हो गया हमारा question number seven and question number eight. Okay बेटा, thank you and have nice day.